प्यारे दोस्तों, TOTAL VACANCY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के डेट में यानी कि 5 दिसंबर 2023 के डेट में बिहार स्वास्थ्य विभाग और BTSC के माध्यम से कई सारे बड़े अपडेट जारी कर दिए गए हैं, जो कि इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताने वाला हूं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, जानकारी के ऊपर चलते हैं और डिटेल्स में आप लोग को सारी जानकारी बताते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना को लेकर के। तो ये जो अपडेट आया आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, बिहार तकनीकी सेवा आयोग के तरफ से निकल कर आ रहा है। चाहे आप Anm हो, चाहे यहाँ पर आप ओटी में आवेदन किए थे, ईसीजी में किए थे, फार्मासिस्ट में किए थे, सभी लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और ये भी अपडेट ध्यान से समझिएगा। देखिए, बिहार तकनीकी सेवा आयोग यानी कि जो BTSC है, वहां पर फर्जीवाड़ा हुआ है। फर्जीवाड़ा हुआ ये हुआ कि कई सारे यहाँ पर जो अभ्यर्थी थे वो आप कह सकते हो फर्जी दस्तावेजों लेकर के गए और आवेदन किए और यहाँ पर सभी कुछ हुआ है। उसके बाद इन सभी पर केस हो चुका है, जो भी यहाँ पर नौकरी के लिए फर्जी दस्तावेजें दिए गए थे। बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है दोस्तों। आपको मैं बताना चाहता हूँ, कुछ समय पहले की बहाली है जिसमें कि मत्स्य विभाग पदाधिकारियों के लिए Vacancy था, जो कि Vacancy था टोटल 212 पदों पर Vacancy था और ये विज्ञापन 2021 में ही निकाला गया था। अब इसी को लेकर के यहाँ पर आपका नाम देखने को मिल जाएगा कि कई सारे ऐसे लोग पाए गए हैं जो कि फर्जी डॉक्यूमेंट्स के पास उनके पास है। अब इन सभी पर केस कर दिया गया है। अब इन सभी का एकदम आप कह सकते हो कि नौकरी तो रद्द कर ही दिया गया है और एक तरीके से इन पर कार्रवाई भी करना शुरू कर दिया जाएगा। तो जो भी हमारी Anm बहनें हैं, ये बातें ध्यान दीजिएगा। देखिए, मैं ये हमेशा से कहता आ रहा हूं कि BTSC फर्जी डॉक्यूमेंट्स में और ये सभी में बहुत ही स्ट्रिक्ट है। अगर आपके भी ऐसे कुछ है तो एकदम चाहे तो आवेदन मत कीजिए भर्ती में, या फिर यहाँ पर इसे आप लोग अलग रहिएगा, क्योंकि नौकरी तो गायब होगा ही होगा और आपका यहाँ पर केस भी कर दिया जाएगा। तो जो भी पैसे पर या फिर जो भी चीज़ों पर रहते हैं, सहारा रहते हैं, तो वो चीज़ों के लिए इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब दूसरा अपडेट स्वास्थ्य विभाग के अधीन से निकल कर आ रहा है, ध्यान से समझिएगा ये अपडेट। ये अपडेट हमारा फार्मासिस्ट, ईसीजी, ओटी, X-ray सभी के लिए होने वाला है। लेकिन मैं पहले ही बता देना चाहता हूं, Anm के लिए ऐसा कोई भी अपडेट नहीं है। Anm का जो विज्ञापन संख्या था वो दो हज़ार सात दो हज़ार बाईस था, यहाँ पर उसके उपलक्ष्य में जानकारी नहीं है। आप लोग का एग्जाम होगा, आप लोग तैयारी कीजिए। ये सूचना ये बताया जा रहा है कि जो यहाँ पर ओटी, ईसीजी।
X-ray और फार्मासिस्ट हैं, उन सभी के Vacancy को अभी के लिए तत्काल के लिए रद्द किया जाता है। अब रद्द क्यों किया जाता है? क्योंकि इन सभी के लिए नई नियमावली की अधिसूचना यहाँ पर आने वाली है और उसके बाद यहाँ पर ये Vacancy का प्रक्रिया किया जाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग अब समझ रहे होंगे कि सर ये तो गलत हुआ, बहाली रद्द हो चुका है, अब बहाली नहीं आएंगी। तो देखिए लगभग आप एकदम हंड्रेड परसेंट में बता देना चाहता हूँ, बहाली तो आएगी, लेकिन थोड़ा समय अब लगेगा जरूर। लेकिन समय में भी आपका एक से लेकर के दो मंथ के बीच में ही समय लगेगा, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। आप लोग का फिर से आवेदन होगा और जो आपने आवेदन शुल्क दिया होगा भी वो आपके बैंक अकाउंट में शेयर कर दिया जाएगा। बहुत सारे लोग होते हैं जो साइबर कैफे में जाकर के आवेदन करते हैं, तो वहीं पर आप जाइएगा, ऐसा Notice दिखाइएगा कि ऐसा आया है, तो वो आपको रिटर्न कर देंगे। कुछ दिन बाद जाइएगा, हो सकता है कुछ दिन बाद यहाँ पर पेमेंट उनके बैंक में सेटल हो, तो वहाँ पर कुछ दिन बाद आप जाइएगा और बोलिएगा कि सर ऐसा Notice है और आपके ही बैंक अकाउंट में पैसा भेज दिया गया होगा, तो वो पैसे मुझे दे दीजिए। जो भी अढ़ाई सौ या फिर जो भी यहाँ पर आपका अलग जातियों के लिए अलग शुल्क निर्धारित था, तो वो जिस प्रकार से शुल्क दिया गया था उस प्रकार से रिटर्न किया गया है दोस्तों। यहाँ पर भी वही अपडेट है जो कि मत्स्य अफसर के लिए जो कि 10 अभ्यर्थियों को जाली सर्टिफिकेट पर केस कर दिया गया है। अब वो 10 कैंडिडेट्स कहाँ के हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। इन सभी का यहाँ पर नाम आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि BTSC से फर्जी तरीके से यहाँ पर आ, नौकरी लेना चाह रहे थे, तो उन सभी का ये जो कि नाम होने वाला है। साथ ही में पीएमसीएच अस्पताल में एक बार फिर से नर्सों के द्वारा हड़ताल शुरू किया गया है, जिसमें कि बहुत सारे यहाँ पर लोग हैं जिनको कि अस्पताल के अधीक्षक हैं, उन सभी को नर्सेज हैं जिन सभी को यहाँ पर सैलरी प्रदान नहीं किया जा रहा है। अब इसी के उपलक्ष्य में अब बिहार सरकार हाय हाय नो पेमेंट नो वर्क जैसे कई सारे नारे लगाए गए जो यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो। तो ये जानकारी भी आज के डेट में जारी किया गया है। साथ ही में एक पुराना अपडेट निकल कर आया है, हालांकि ये अपडेट स्वास्थ्य विभाग की ऑफिशियली साइट पर कल के डेट में ही आया है, लेकिन ये पुरानी बहाली का अपडेट दिया गया है। मैं आपको बताना चाहता हूं, बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से X-ray का Vacancy कुछ समय पहले हुआ था, कुछ समय नहीं कह सकते हैं, कई सालों पहले हुआ था, जो कि करीबन 2018 के करीबन में हुआ था। तो वहां पर आ, कुछ अभ्यर्थियों ने केस किया था जो कि X-ray टेक्नीशियन को लेकर के है। तो अब इन सभी का नियुक्ति को लेकर के ये सूचना जारी किया गया है और उन्हें कहां पर पदस्थापित किया गया है वो भी आप लोग देख सकते हो। तो दो यहाँ पर X-ray टेक्नीशियन का यहाँ पर पदस्थापित किया गया है जो कि बीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसके बाद इनको ये बताया गया है कि आप जल्द से जल्द, यानी कि डेट भी यहाँ पर डेडलाइन भी सेट किया गया है कि इतना दिन तक आप लोग एकदम नियुक्ति स्वीकार कीजिए और अपने जो भी आपका जिला आवंटित किया गया है, जगह आवंटित किया गया है, वहां पर सुनिश्चित कीजिए। तो यही कुछ अपडेट्स आप सभी को बताना था। अगर आपको जानकारी पसंद आया तो चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा। मिलते दोस्तों कोई नेक्स्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for watching video, धन्यवाद।